वचन सुनने के लिए तैयार हैं? हालेलुया, आमीन। गर्मी बहुत है ना, है ना? हालेलुया। लेकिन उस गर्मी में हमें अपने आप को परमेश्वर के वचन से गर्म करना है। हालेलुया। ताकि वो आग हमारे पास हमेशा रहे। वो झाड़ी की आग, वो जब मूसा जब मोरे पर्वत के सामने था और एक जलती हुई झाड़ी जो भस्म नहीं हो रही थी, हालेलुया, परमेश्वर ने उसमें से आवाज दी। हालेलुया। प्रार्थना करिए, प्रार्थना करिए कि वो आग हमेशा हम में बनी रहे, हम में जलती रहे वो आग हमेशा, हर पल हम उस आग में रहे, भस्म ना हो। वो आग, झाड़ी भस्म नहीं हो रही थी लेकिन जल रही थी। प्रार्थना करिए कि हमारे अंदर वो आग हमेशा रहे, हमें हमेशा हर पल हमें भूख लगती रहे, हमें तृप्ति ना मिले, वो मिले तो सिर्फ परमेश्वर के वचन में, परमेश्वर की उपस्थिति में। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. वचन बहुत अच्छा है। 18:5 अगर हम देखेंगे, उत्पत्ति 18:5, जब इब्राहिम अपने तंबू के पास बैठा हुआ था। हालेलुया। आप सब जानते हैं इब्राहिम परमेश्वर का चुना हुआ दास था, तंबू के पास बैठा हुआ था।
हालेलुया।
हालेलुया। और परमेश्वर आए पिता पुत्र पवित्र आत्मा के रूप में। हालेलुया। और वो दौड़ा उनके पास। देखिए, ये प्यास होती है, जब ये आग आपके अंदर होगी ना, आपके अंदर प्यास होगी कि मैं कैसे परमेश्वर को खुश करूं, कैसे मैं खुश करूं, कैसे तृप्त करूं परमेश्वर को, मैं अपने जीवन से कैसे परमेश्वर को बताऊं और कैसे मैं खोजूं ताकि मैं उसकी भरपूरी में भर जाऊं। हालेलुया। देखिए उसमें क्या लिखा हुआ, उत्पत्ति 18:4 और 5।
मैं थोड़ा सा जल लाता हूँ और आप अपने पांव धोकर इस वृक्ष के नीचे विश्राम करें।
हाँ, आमीन। हाँ, आगे।
फिर मैं एक टुकड़ा रोटी ले आऊँ और उससे आप अपने अपने जीव को तृप्त करें, तब उसे पश्चात आगे बढ़े, क्योंकि
आमीन। अपने जी को तृप्त करें। इब्राहिम की क्या इच्छा है कि मैं अपने परमेश्वर के जी को तृप्त करूं। आमीन। आप परमेश्वर को तृप्त कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं।
लेकिन उसकी इच्छा, उसका ये सोचना कि जो मैं खाना लेकर आऊं, जो मैं जल लेकर आऊं, जो मैं सेवा करूं, उससे तेरा जी तृप्त हो जाए। Praise the Lord. हम हमेशा प्रार्थना करते हैं अपने आप को तृप्त करने के लिए। मुझे गाड़ी मिल जाए तो मैं तृप्त हो जाऊंगा, मुझे बंगला मिल जाए तो मैं तृप्त हो जाऊंगा, मेरी बेटी की शादी हो जाए तो मैं तृप्त हो जाऊंगा, मेरा बच्चा हो जाए तो मैं तृप्त हो जाऊं, मैं कर्जों से मुक्त हो जाऊं तो मैं तृप्त हो जाऊंगा। हम अपने तृप्तता की बात करते हैं कि हम अपने आप को तृप्त करें। यहां पर इब्राहिम क्या कहता है कि मैं वो सेवा करूं, वो भोजन दूं जिससे तेरा जी तृप्त हो जाए। आमीन। इस प्रार्थना को समझिए मेरे भाई। आज मैं आपको प्रार्थना के बारे में बताऊंगा। इस प्रार्थना को समझिए, इस प्रार्थना को अपना लीजिए। मैं आपको सच कह रहा हूं, आप बहुत बहुत सी आजमाइशों से बच जाएंगे, बहुत सी परीक्षाओं से आप बच जाएंगे जब आप इस प्रार्थना को करेंगे। जब आपके अंदर ये विचार होगा, ये प्रार्थना के रूप में विचार आएगा कि मैं तेरे जी को तृप्त करूं। हालेलुया। प्रार्थना क्या है पता है? प्रार्थना परमेश्वर के लिए निमंत्रण है कि परमेश्वर आप के जीवन में आकर हस्तक्षेप करे। आपको याद है परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया है? इस धरती पर परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया है ताकि आप उस अधिकार का उपयोग अपने जीवन में करें, अपने जीवन को चलाने में करें। Bible कहती है उसने आपको सब कुछ दे दिया है। इफिसियों 1:3, इफिसियों 1:3 कहता है, जल्दी से निकाल कर पढ़िए। उसने हमें स्वर्गीय आशीषों से भर दिया है। Praise the Lord. हमें कुछ वो देने वाला नहीं है, दे दिया है। पढ़िए बेटा, जल्दी से पढ़िए।
हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आशीष दी है।
हाँ हाँ, सब प्रकार की आत्मिक आशीष दे दी है, देने वाला नहीं है। Praise the Lord. उसने हमें अधिकार दिया। उत्पत्ति 1:28 पढ़िए।
और परमेश्वर ने उनकी आशीष दी और उससे कहा, फूलो फलो और पृथ्वी में भर जाओ और उसको अपने वश में कर लो, और समुद्र की मछलियों तथा आकाश के पंछियों और पृथ्वी पर रेंगने वाले सब जंतुओं पर अधिकार रखो।
हालेलुया, आमीन। सब अधिकार रखो।
परमेश्वर ने हमें अधिकार दिया है। वो अधिकार जो आदम को दिया था, लेकिन उसने परमेश्वर की आज्ञा का उल्लंघन किया, शैतान की बात मानी और वो अधिकार शैतान का हो गया, शैतान ने ले लिया। लेकिन जब यीशु मसीह आया तो क्रूस पर वो अधिकार परमेश्वर ने हमें दिया, यीशु मसीह ने लिया और उसके द्वारा हमें मिलता है वो अधिकार। समझे कि नहीं आप? आपके पास अधिकार है। यीशु मसीह ने चेलों को अधिकार दिया। मत्ती 10:1 पढ़िए।
फिर उसने अपने 12 चेलों को पास बुलाकर उन्हें अशुद्ध आत्माओं पर अधिकार दिया कि उन्हें निकाले और सब प्रकार की बीमारियों और सब प्रकार की दुर्बलताओं को दूर करे।
आमीन। उसने चेलों को अधिकार दिया। आपके पास अधिकार है, आपके पास अधिकार है। आप नहीं जानते आप कौन है। प्रार्थना क्या है? अपने अधिकार को मानना, अपने अधिकार को मांगना प्रार्थना है। जब परमेश्वर ने आपको अधिकार दिया, आपको अपने घर में अपने अधिकार के संग रहना है कि नहीं रहना है? हेलो, शैतान पर आपका अधिकार है, समस्याओं पर आपका अधिकार है। आपको परमेश्वर ने अधिकार दिया है, स्वर्गीय आशीषों से आपको भर दिया है। हालेलुया। फिर भी हम व्याकुल होते हैं, फिर भी हम परमेश्वर की उपस्थिति में नहीं रह पाते। हम परीक्षाओं में अपने आप को आता हुआ देखते हैं, हर पल हम परीक्षाओं में अपने आप को देखते हैं। हालेलुया। क्यों देखते हैं? क्योंकि आप आगे नहीं बढ़ रहे हैं, आप पहली कक्षा में ही हैं। आप अगर पहली कक्षा में रहेंगे तो आप सारे अधिकारों को नहीं प्राप्त कर पाएंगे। Praise the Lord, hallelujah, आमीन। आप अपने बच्चे को क्यों पढ़ाते हैं? एक से दूसरी क्लास, दूसरी से तीसरी, ताकि वो और जाने। हालेलुया। वो 10th में आता है, फिर ग्रेजुएशन करता है, तो उसका अधिकार, उसका नॉलेज ज़्यादा होता है तो उसका पावर ज़्यादा होता है। वो अधिकार का यूज़ करता है, वो अपने जीवन में ज्ञान का यूज़ करता है। Praise the Lord. हम कलीसिया आते हैं, ये हमारी पाठशाला, ये हमारा ज्ञान है। इसके द्वारा हमें रोज अपने आप को सिद्धता की ओर हमको बढ़ाना है, रोज सिद्धता की ओर हमें जाना है। परमेश्वर ने कलीसिया क्यों बनाया है, ये Bible क्यों हमें दी है? ताकि हम उस ज्ञान को प्राप्त करें और अपने अधिकार को प्राप्त करें। हालेलुया। हम रोज शपथ पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं? दूसरा कुरिन्थियन 10:5 निकालिए।
हम रोज शपथ पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते? सुनते हैं शपथ कि नहीं सुनते हैं? हम लोग हर संडे सुनते हैं। देखिए मैं आज आपको उसको समझाता हूं। दूसरा कुरिन्थियों 10:5।
इसीलिए हम कल्पनाओं का और हर एक ऊंची बात का जो परमेश्वर की पहचान के विरोध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं।
हाँ, आमीन। हर एक ओछी बात का जो परमेश्वर के विरुद्ध उठती है, हम उसका खंडन करते हैं। आप मंदिर हैं परमेश्वर के। हालेलुया। परमेश्वर की आत्मा आप में वास करती है। हालेलुया। तो यानी कि आप अपने मंदिर को दूषित कर सकते हैं क्या? नहीं, आपके पास वो अधिकार है। आपके पास अधिकार है कि गलत कोई भी भावना आपके अंदर ना आए, कोई दूषित चीज आपके अंदर ना आए, कोई पाप आपके अंदर ना आए। That is your work, that is your duty. Amen. प्रार्थना क्या है? सिर्फ नौकरी मांगना प्रार्थना नहीं है। आप नौकरी पे जाते हैं और मान लीजिए आपका बॉस आपको परेशान कर रहा है, आपका कुलीग परेशान कर रहा है, कोई बात नहीं, उसके अंदर शैतान है और वो आपको सता रहा है क्योंकि आपके अंदर इशू है। इस चीज को समझिए भाई, आपकी कोई जाती दुश्मनी तो है नहीं उससे। कभी कभी आपको ऐसा लगता है कि कोई आदमी जिससे आपकी कोई भी लड़ाई नहीं है, कुछ भी नहीं है, लेकिन वो आपको सताना शुरू कर देता है, आपका उससे अलग आप सेट नहीं हो पाते उसके साथ। और कोई आदमी, कोई भाई बहन ऐसा होता है जिससे आपका कुछ लेना देना नहीं है, ना आपने कुछ उसको कहा है, लेकिन आपको अच्छा लगने लगता है, वो आपके लिए अच्छा काम करता है, वो आपके लिए अच्छी भलाई करता है। होता है कि नहीं होता है? ये क्या है? ये स्पिरिट है। स्पिरिट स्पिरिट को पहचानती है। आपको जो सता रहा है उसके अंदर शैतान की स्पिरिट है। वो जानता है कि आप यीशु मसीह के हैं और आपको सता रहा है। अब आप डरिए मत, आपके पास भी आत्मा है। हालेलुया। आप उस गलत आदमी को, उस गलत विचार को, उस गलत भावना को अपने अंदर आने से रोक सकते हैं। इस चीज की प्रार्थना करिए। ऐ दुष्ट आत्मा, ऐ गलत स्पिरिट, राजेश के अंदर से निकल जा, महेश के अंदर से निकल जा। ऐ गलत स्पिरिट जो तू मुझे सता रही है, उस आदमी के अंदर से निकल जा जो मेरा बॉस है, निकल।
आप उसको गुलाम बना सकते हैं। दूसरा कुरिन्थियन 10:5 में लिखा हुआ है कि परमेश्वर के विरुद्ध कोई भी विचार अगर आपके अंदर आ रहा है, उसको आप मसीह का गुलाम बना दीजिए। Hello, praise the Lord. उसके सामने हमें हाथ नहीं जोड़ने हैं। अपने सामर्थ्य को पहचानिए जो परमेश्वर ने आपको दिया है, और उस सामर्थ्य के अनुसार जीवन बिताइए। आप उस सामर्थ्य के अनुसार क्यों नहीं बिता पा रहे हैं? हालेलुया। क्योंकि आप परमेश्वर में पूरी तरीके से हैं नहीं, इसलिए शैतान आपको नुकसान देने की कोशिश करता है। गलत विचार आपके अंदर आता है, संदेह आपके अंदर आता है, व्याकुलता आपके अंदर आती है, कोई डाउट आपके अंदर आता है, आपका विश्वास कमजोर हो जाता है। ये सारे विचार आपको कमजोर करते हैं। हमको कमजोर नहीं बनना है। आपको पता है आपकी कई प्रार्थनाएं आपको कमजोर बनाती हैं, कई प्रार्थनाएं। जब आप प्रार्थना करते हैं, पिता परमेश्वर दयालु पिता दया करिए, इस आदमी से मुझे बचा, इस बहन से मुझे बचा, Bible कहती है, वचन कहता है, उसने आपको आशीषों से, आत्मिक आशीषों से भर दिया है। उसने आपको अधिकार दिया है। उस अधिकार का उपयोग करिए, उपयोग करिए। हो सकता है आपके पति के अंदर गलत आत्मा हो, प्रार्थना करिए, उसके संग झगड़ा मत करिए। वो शरीर है, वो शरीर है। अगर आप अपने बॉस से झगड़ा करेंगे, तू तू मैं मैं करेंगे कि साहब मैंने बिल्कुल ठीक किया था, आप गलत कर रहे हैं, या आपकी मर्जी, आप गलत हैं, तो आप गलत कर रहे हैं, क्योंकि वो शरीर है। आपका युद्ध किससे है? आत्मा से, जो उसके अंदर है। इफिसियों 6:12। Are you getting me? क्योंकि आप प्रभु में हैं। हो सकता है शैतान आपकी बीवी के अंदर गलत स्पिरिट लेके आए, आपके बच्चों के अंदर गलत स्पिरिट लेके आए, आपके नौकर के अंदर गलत स्पिरिट लेके आए। उसका मकसद है शैतान को आपको व्याकुल करना, आपको तनाव में लाना। आप अगर संसार में रह रहे हैं तो आप ये देखिए कि आपकी लड़ाई किससे है।
क्योंकि हमारा यह मल्लयुद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में है।
आमीन। हमारा जो युद्ध है वो शरीर से नहीं है। आप अपने पति से मत लड़िए, वो शरीर है।
उसके अंदर जो स्पिरिट है उसका, उससे आपका युद्ध है। अब एक बात समझिए कि अगर आप ये जान गए कि आपका जो युद्ध है वो गलत आत्मा से, जो आपके बेटे के अंदर है, जो आपके पति के अंदर है, जो आपकी पत्नी के अंदर है, तो आप उससे कैसे लड़ेंगे? आत्मा के द्वारा। अब आप उसे अपनी आत्मा से पराजित करेंगे, प्रार्थना करेंगे, उसको बांधेंगे। वो गलत स्पिरिट जो आपके पति के अंदर, आपकी पत्नी के अंदर है, आपके भाई के, आपके पड़ोसी के अंदर है, उसको बांधिए और उसको निकालिए, निकालिए, निकालिए उसको। अब आप कहेंगे मैं कैसे निकालूं? इसीलिए आत्मिक जीवन जीना जरूरी है। इसीलिए मैं जो आपको वचन देता हूं वो आत्मिक है। आप उस आत्मिक जीवन में जी नहीं रहे हैं, आप उसका स्वाद नहीं रख रहे हैं, आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं। आप अपने बच्चों को कंप्यूटर सिखाने की प्रैक्टिस कराते हैं, इंजीनियर बनाने की प्रैक्टिस कराते हैं, कोई भी म्यूजिक सिस्टम से चलाने में, म्यूजिक कोई इक्विपमेंट चलाने में प्रैक्टिस कराते हैं, लेकिन कभी भी आप अपने बच्चों को ये नहीं सिखाते हैं कि प्रार्थना कैसे करो, आत्मिक जीवन कैसे जीना है। मैं जानता हूं नहीं सिखाते आप, जो चर्च में सिखा दिया ओके, सिखाइए, जरूरी है। अपने बच्चे को आत्मिक बनाइए, क्योंकि आपका जो युद्ध है वो शारीरिक नहीं है, आत्मिक है। इसलिए आप अपने बॉस से, अपने पति से, अपनी पत्नी से, अपने पड़ोसी से अगर शरीर के द्वारा युद्ध करेंगे तो आप हार जाएंगे, क्योंकि वो जो शरीर है उससे आपका युद्ध ही नहीं है। आपका युद्ध तो आत्मा से है, स्पिरिट से है, जो उसके अंदर है, जो आपको सता रही है। अच्छा, किसको कौन सता रहा है? वो गलत स्पिरिट आपकी अच्छी स्पिरिट को सता रही है। क्यों? क्योंकि आपके पास ज्ञान नहीं है। हेलो, मान लीजिए आपके दरवाजे में कुत्ता आता है, जंगली कुत्ता, कीचड़ से लदा हुआ, और आपके घर में आने की कोशिश करता है। अब आप चिल्ला ही नहीं पा रहे हैं। आपको चिल्लाना अगर नहीं आता, अगर हाथ उठाना नहीं आता, अगर पैर उठाना नहीं आता, तो भागेगा नहीं भागेगा। आप खड़े हैं और आप मन में सोच रहे हैं यार ये इसको कैसे बटाऊं, कुछ नहीं होगा, वो तो आएगा।
उसके लिए आपको मुंह से बोलना पड़ेगा, वो आपको आता नहीं। हाथ उठाना आपने सीखा नहीं, तो अपने अधिकार का उपयोग ही नहीं कर रहे हैं, तो कुत्ता आएगा और चढ़ जाएगा आपके अच्छे अच्छे कमरे को गंदा कर देगा। हेलो, आपके पास जो अधिकार है उसका यूज करना आना चाहिए। अब आप उस समय घुटने टेकेंगे और प्रार्थना करें, प्रभु दया कर इस कुत्ते को भगा, नहीं भगाएगा प्रभु, क्योंकि वो अधिकार आपको दिया हुआ है, वो अधिकार आपके पास है। हालेलुया। जो भी कोई गलत विचार जो कि परमेश्वर के विरुद्ध है, अगर मेरे मन में आ रहा है तो मैं उसको निकालूंगा। निकल, गलत विचार निकल, यीशु मसीह के नाम से मेरे मंदिर को गंदा मत कर, निकल। मैं तुझे आज्ञा देता हूं और यीशु मसीह का गुलाम बना देता हूं। क्रोध का विचार आपके अंदर आ रहा है। क्रोध सब बातों की जड़ है। कईयों को बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है। गुस्सा आना एक स्वभाव आम आदमी का है, लेकिन Bible कहता है कि अगर आपको गुस्सा सुबह आता है तो शाम तक आपका गुस्सा निकल जानी चाहिए। अगर वो नहीं निकलेगा तो शैतान को आप मौका दे रहे हैं। बहुत से ऐसे भाई बहन हैं मसीह जो गुस्से को निकाल नहीं पाते, आहिस्ता आहिस्ता गुस्सा उनको खाता रहता है और गुस्सा इतना बढ़ जाता है कि वो अपनी गलतियों को देख ही नहीं पा रहे हैं, पश्चाताप कर ही नहीं पा रहे हैं, वो महसूस कर ही नहीं पा रहे हैं। मैंने कईयों को देखा है गुस्से में है, वो खाना भी खा रहे हैं तो खाना नहीं लग रहा है, शरीर में नहीं लग रहा है, कुछ भी नहीं उनका जिंदगी में हो रहा है, अंदर ही अंदर घुटे जा रहे हैं, अंदर ही अंदर गुस्सा, अंदर ही अंदर कुछ बोल नहीं रहे हैं। That is very wrong, बहुत गलत है। और शैतान को मौका चाहिए, ओहो ये आदमी इस तरीके से कब्जे में आ सकता है, वो आपको गुस्सा दिलाएगा, इंस्टिगेट करेगा ताकि आप कमजोर बन जाएं। Praise the Lord. मेरे भाई, सबसे बड़ी बात है कि आप प्रार्थना वो करिए कि मैं गलत स्पिरिट से परमेश्वर मुझे सामर्थ्य से भर, ताकि जो गलत स्पिरिट है वो किसी भी रूप में आए, मेरे पति के रूप में आए, मेरे भाई के रूप में आए, मेरी पत्नी के रूप में आए, पड़ोसी के रूप में आए, मैं उसको कंट्रोल कर सकूं, मैं उसको कंट्रोल कर सकूं।
इसके लिए वचन का ज्ञान होना जरूरी है। आपको पता है, क्रूस पर विजय प्राप्त करने से पहले यीशु मसीह ने संसार पर विजय प्राप्त करने के लिए 40 दिन की परीक्षा दी, ताकि वो संसार पर शासन कर सकें, विजय हासिल कर सकें। क्रूस पर मरने से पहले वो जो 40 दिन का उपवास था वो इसलिए था। हालेलुया। और उस 40 दिन के उपवास में जब शैतान उनकी परीक्षा करने के लिए आता है, एक भी ऐसा सेंटेंस नहीं है, वाक्य नहीं है जब उन्होंने परमेश्वर से कहा परमेश्वर मुझे बचाइए। कहा उन्होंने? उन्होंने वचन के द्वारा बात की। वचन आपकी शक्ति है। अगर आप वचनों में मजबूत है मेरे भाई मेरी बहन, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व है। कोई शैतान आपको नहीं बौखला देगा, आपके अंदर व्याकुलता नहीं लाएगा, नहीं लाएगा, ला ही नहीं सकता। आपके अंदर वचन है। और आहिस्ता आहिस्ता मेरे भाई जब आप सिद्धता की ओर बढ़ते जाएंगे ना, तो आप इतने शक्तिशाली हो जाएंगे कि सामने वाले की आत्मा को समझ जाएंगे आप। धर्मी जन की प्रार्थना से बहुत कुछ हो सकता है। क्यों हो सकता है? याकूब 5:16।
इसीलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए प्रार्थना करो, जिससे चंगे हो जाओ। धर्मी जन की प्रार्थना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है।
आमीन। क्यों हो सकता है? <clears throat> क्यों हो सकता है? क्योंकि धर्मी जन वचन जानता है। धर्मी जन जानता है कि क्षमा मांगने का कितना कितना अच्छा है। हम क्षमा मांग लें, क्षमा मांगना कितना अच्छा है, अपने आप को खाली करना कितना अच्छा है। इसलिए तो धर्मी है वो। धर्मी क्यों है? वो जानता है ना परमेश्वर का नियम क्या है। <clears throat> Hallelujah. परमेश्वर क्या कहता है? तू चाहता है मैं तेरी लड़ाई जीतूं? यस सर, आप मेरी लड़ाई। तो परमेश्वर चाहता है कि तू पहले लड़ना बंद कर, तब मैं लड़ूंगा। Are you getting me? वो क्या चाहता है कि तू अपनी लड़ाई लड़ना बंद कर। अब हमारे अंदर ईगो है, घमंड है, स्वार्थ है कि नहीं इस आदमी ने मुझे गाली दी थी, मैं ही इसको गाली दूंगा। आप जब तक सामने वाले को गाली ना दें आपको सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती है।
Praise the Lord. लेकिन आप ये भूल जाते हैं कि आपकी लड़ाई शरीर से नहीं है, आपकी लड़ाई आत्मा से है। जिसने आपको गाली दी उसके अंदर वो गलत स्पिरिट है, वो जो गलत स्पिरिट है उससे आपकी दुश्मनी है। वो आदमी तो बेचारा भला है। आपका पति शराब पी के आ रहा है, आप उसको मार भी लेंगे, घर से भी निकाल देंगे, खाना भी नहीं देंगे, तो क्या होगा? उसको बेचारे को नहीं पता, उसके अंदर गलत स्पिरिट है, नशे की दुष्टात्मा है उसके अंदर। Praise the Lord. जिस तरीके से आपको शराब से नफरत है, उसको प्यार है, यही है ना। आप गलत समझ रहे हैं शराब को, वो अच्छा समझ रहा है। समझा कौन रहा है? स्पिरिट। आपको समझ कौन देता है? स्पिरिट। हालेलुया। आपको कोई चीज अच्छी लगती है, मुझे कोई चीज अच्छी लगती है। अब ये भाई बहन बैठे हुए हैं, इन्हीं में से बहुत सी चीजें हो सकता है आपका देखना अलग होगा, मेरा देखना अलग होगा। तो क्यों अलग होगा? क्योंकि स्पिरिट हमारे अंदर अलग अलग। Praise the Lord, hallelujah. हाँ, हमारा अगर कब्जा उस स्पिरिट में नहीं होगा तो हमें परमेश्वर को बुलाना पड़ेगा कि परमेश्वर आप आइए। जब आप परमेश्वर को बुलाएंगे तो वो परमेश्वर आपके अधिकार क्षेत्र में आएगा। पहले आप अपने अधिकार का उपयोग करिए। जब आप नहीं कर पाएंगे, कुछ ऐसी चीजें होती हैं। देखिए, यीशु मसीह ने जब भी किसी को चंगाई की, क्या परमेश्वर से प्रार्थना की? यीशु मसीह ने जब भी किसी को चंगाई दी, क्या परमेश्वर से प्रार्थना की? पानी पे चले, हाँ, किसी लाजर को जिलाया, परमेश्वर से प्रार्थना की। 12,000 लोगों को खाना खिलाया, परमेश्वर से प्रार्थना की। अलौकिक वातावरण को, अलौकिक सामर्थ्य को स्वर्ग से धरती पर लाने के लिए प्रार्थना की जरूरत है। अलौकिक सामर्थ्य को धरती पर लाने के लिए, स्वर्ग से धरती पर लाने के लिए प्रार्थना की जरूरत है। इन नौकरी को पाने के लिए नहीं है। आप सोचिए कितने करोड़ लोग हैं। Hallelujah, praise the Lord. आप जो चीज मांग रहे हैं वो परमेश्वर आपके अधिकार में पहले ही दे चुका है, पहले ही दे चुका है। आप क्यों नहीं इतने एजुकेटेड होते हैं कि आप अपने आप काम करें?
Praise the Lord. मान लीजिए आपकी बच्ची है, पहले वो 1 साल की है, 2 साल की है, तो आप उसे फीड कर रहे हैं, खाना खिला रहे हैं ना। आपकी बच्ची है 2 साल की, 5 साल की है, अब वो 20 साल की बच्ची हो गई तो आपको बोलेंगे, वो खाना मांगेगी तो क्या कहेंगे आप? चल खाना खा, ले ले खाना, किचन में है। वो कहेंगे नहीं आप खिलाओ मुझे खाना। ये पागल हो गई है? जब वो 2 साल की थी, 4 साल की थी, तो आप खाना खिलाते थे अपने हाथों से। अब वो 20 साल की हो गई, 25 साल की, अभी वो बच्ची आपसे अगर खाना मांगेगी आप देंगे? चल खाना रखा ले। हेलो, आमीन। और अगर नहीं लेंगे तो माँ टेंशन में आ जाएगी कि मेरी बच्ची क्यों नहीं ले रही खाना, इसके हाथ पैर हैं, सब कुछ है, क्या है, कुछ प्रॉब्लम है क्या? आज परमेश्वर ने हमें चुना है, परमेश्वर ने हमें पापों शापों से मुक्त कर दिया है और हमें अधिकार दे दिया है ताकि अब हम काम करें। हम परमेश्वर के चुने हुए हैं। Praise the Lord. अभी हमें खाना अपना लेना है, मांगना नहीं है। मेरी बात समझे? परमेश्वर ने कहा मैंने तुझे बड़ा कर दिया है। प्रॉब्लम क्या है? गलातियों 4:1 पढ़िए। प्रॉब्लम क्या है कि हम बड़े होना नहीं चाहते, हम वही केजी में पढ़ना चाहते हैं, केजी में पढ़ना चाहते हैं। और जो केजी में बताया जाता है, इसको नमस्ते बोलो, टीचर आएगी तो खड़े हो जाओ, अच्छी फ्रॉक पहनो, नाश्ता करने के बाद हाथ धो, ये इस एक साल तक यही सिखाते हैं, यही सिखाते हैं ना केजी में। और अगर वो बच्चा हाथ धो लेता है खाने के बाद, टीचर आती है उसको हेलो बोलता है, वहाँ घर से आते हुए रोता नहीं है, तो वो फर्स्ट आता है। क्या ये बच्चा क्लास में फर्स्ट है, देखो बच्चा रोता नहीं है, घर से आने के बाद जैसी टीचर आती है खड़ा हो जाता है, नाश्ता करने के बाद हाथ धोता है, अपना टिफिन बॉक्स अपने बैग में खुद रखता है, ये बच्चा फर्स्ट आता है। उसी तरह हमारा भी है, हमने भी केजी क्लास में हम पढ़े हुए हैं। प्रेज the Lord बोलो, अपनी कुर्सी पे बैठ जाओ। हम केजी क्लास की स्टडी जानते हैं और हम समझते हैं अरे हम तो कलीसिया में आते हैं सर, कलीसिया में कहते हैं हाँ, सबको प्रेज the Lord बोला, अच्छा, और सेवा क्या, हाँ कुर्सी क्या वचन क्या था, वचन अच्छा तो था, मैंने ताली भी बजाई थी, पास्टर ने कहा था आमेन, मैंने आमेन भी बोला था। हाँ मुझे याद है, मैंने आमेन बोला, मैंने हालेलुया भी बोला। मम्मी आप तो जानते हैं मैं हमेशा हालेलुया प्रेज the Lord बोलती रहती हूँ। हाँ बोला। वचन वचन नहीं सुन, क्योंकि आप केजी में हैं और आप चाहते हैं कि हर साल मैं फर्स्ट आऊं, क्योंकि केजी से निकलना ही नहीं चाहते आप। आप सब केजी में फर्स्ट आना चाहते हैं, सेकंड थर्ड क्लास में जाना नहीं चाहते। परमेश्वर चाहता है कि आप ग्रेजुएशन करें। परमेश्वर चाहता है कि आप ग्रेजुएशन करें। अभी हमारा TWR शुरू हो रहा है। फर्स्ट, सेकंड तीमुथियुस एंड तीतुस, ये तीन किताबें हैं। मुझे पता है बहुत से बैकआउट कर जाएंगे। <clears throat> नहीं नहीं नहीं, क्यों भाई आगे बढ़िए? नहीं नहीं, हम केजी में ही ठीक हैं, हमें हालेलुया ही बोलना है, इतना ही बस है मसीह, हम इतने में ही प्रेज the Lord ही बोलना है। हम केजी में ठीक हैं, आगे बढ़ना ही नहीं चाहते। जब आप आगे बढ़ना नहीं चाहते तो आप अपने अधिकारों का यूज कैसे करेंगे? ज्ञान कैसे मिलेगा? सिद्धता की ओर कैसे बढ़ेंगे? Bible क्यों दी है? ताकि हम सिद्धता की ओर आगे बढ़ें। परमेश्वर हमें सिद्ध बनाना चाहता है। हालेलुया। आपका अगर बच्चा रोज हर साल केजी में जा रहा है और फर्स्ट आ रहा है, और पड़ोसी पूछता है बच्चा पढ़ता है? हाँ जी पढ़ता है। क्या नंबर है? फर्स्ट आया सर, फर्स्ट। अरे अच्छा, पता चला 10 साल से केजी में ही है, फर्स्ट आ रहा है। आप खुश होंगे? अरे तू सेकंड क्लास आ, तू 40% ला, लेकिन आगे बढ़, आगे बढ़, हमको नहीं चाहिए तेरा first class. Praise the Lord. हम आगे बढ़ना नहीं चाहते, इसलिए उन अधिकारों का जो आपके लिए हैं आप यूज नहीं कर पा रहे हैं, यूज नहीं कर पा रहे हैं। आप डिपेंड हैं, आप डिपेंड हैं, पास्टर पे डिपेंड, अगुओं पर डिपेंड, यीशु पर डिपेंड, परमेश्वर पर डिपेंड। उसने अधिकार दे दिया है, वो अपने चेलों को उसने अधिकार दे दिया है ताकि आप निर्बलता को, दुर्बलता को दूर करें। वो आपके पास अधिकार है। हालेलुया।
आप कहेंगे कि साहब कैसे होगा? आप यूज करिए। हो सकता है पहली बार ना हो, दूसरी बार ना हो, यूज करिए, प्रैक्टिस करिए, आपको आएगा। कोई भी काम जब आपने किया था कि पहली बार आप सिद्ध हो गए थे? कोई भी काम याद करिए। आपने खाना बनाना शुरू किया था तो पहली बार परफेक्ट था? नहीं था। आपने पहली बार घर की सफाई की थी, क्या परफेक्ट थे? मम्मी ने बाद में बताया होगा, अरे ये देख यहां से रह गया, ये रह गया, क्योंकि परफेक्ट नहीं है। कैसे हुए? करते करते। करते रहने की आदत आपके अंदर बहुत जरूरी है। अगर आप प्रोसेस में नहीं हैं तो आप कामयाब नहीं हो पाएंगे। प्रोसेस में रहिए, सीखने की प्रोसेस में रहिए। सीखने का भाव आपके अंदर होना चाहिए कि मुझे कुछ सीखना है। कलीसिया आने का मतलब क्या है कि मुझे आज एक नया ज्ञान प्राप्त करना है। घर जाकर उसको मनन करिए जो मैं आज आपको बताता हूं। एवरी ट्यूसडे यूथ में अपना यूट्यूब पे मेरा रिलीज होता है, उसको दोबारा देखिए, तिबारा देखिए। Praise the Lord. ये वचन आपके जीवन को बदल देंगे। मैं आपको सच कह रहा हूं, ये वचन आपके जीवन को बदल देंगे, क्योंकि अपने अधिकार को आप समझने लगेंगे। अगर अधिकार को नहीं समझेंगे आप कुछ नहीं होगा। हालेलुया। इसीलिए देखिए यिर्मयाह 33:3 में स्पेसिफिकली परमेश्वर ने कहा है, मुझसे प्रार्थना कर तब मैं तेरी सुनूंगा। यिर्मयाह 33:3, 33:3 पढ़िए बेटा।
मुझसे प्रार्थना कर और मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी बड़ी और कठिन बातें बताऊंगा जिन्हें तू अभी नहीं समझता।
आमीन। प्रार्थना कर। परमेश्वर कभी कभी आपकी प्रार्थनाओं को पूरा नहीं करता है। क्यों नहीं करता है पता है? क्यों नहीं करता है? क्योंकि आपकी प्रार्थनाएं अधूरी हैं। वो आपकी प्रार्थनाओं में अपने लिए प्रेम नहीं देखता है। यह अपना भजन संहिता 91:14 निकालिए।
उसने जो मुझसे स्नेह किया है, इसीलिए मैं उसको छुड़ाऊंगा। मैं
उसने जो मुझसे स्नेह किया है। Praise the Lord. परमेश्वर क्या देखना चाहता है आपके अंदर? प्रेम। मुझसे बात करिए, क्या देखना चाहता है? प्रेम। किसके लिए? अपने लिए।
उसने जो मुझसे प्रेम किया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। क्यों वो चाहता है आपके अंदर प्रेम हो उसके लिए? क्योंकि अगर आपके अंदर उसके लिए प्रेम होगा तो ही आप उसके कार्यों को समझ पाएंगे। हालेलुया। आप बीमार हैं और एक महीने से आप प्रार्थना कर रहे हैं और आप ठीक नहीं हो रहे। आप क्या समझते हैं प्रभु बहरा है, सुन नहीं रहा? वो सुन रहा है। वो देखना चाहता है कि आप बीमारी में उससे कितना प्रेम करते हैं। यस, आप नहीं देखना चाहते कि जब मेरी नौकरी नहीं होगी तो मेरी बीवी मुझसे कितना प्यार करती है, जब मेरी जेब में पैसा नहीं होगा तो बच्चे मुझे कितना प्यार करते हैं। नहीं देखना चाहते आप? कैसे कहते हैं कि नहीं, ये मेरी बीवी है, 35 साल से मेरा साथ दे रही है, क्योंकि दुख सुख में इसने मेरा साथ दिया। दुख में मेरी बीवी कहीं और नहीं गई। देखना चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं? हेलो, कि दुख में मेरी बीवी साथ देती है कि नहीं देती, मेरे बच्चे मुझे समझते हैं कि नहीं समझते हैं। यही परमेश्वर भी जाता है कि आप बीमारी में उसको समझते हैं कि नहीं समझते हैं। आपके लिए सिर्फ परमेश्वर बीमारी के लिए है या हमेशा परमेश्वर है? किसके लिए परमेश्वर है? क्या बीमारी के लिए उससे प्यार करते हैं? क्योंकि वो प्यार के योग्य है इसलिए प्यार करते हैं। और अगर वो प्यार के योग्य है तो आपकी बीमारी रहे या ना रहे, वो आपका परमेश्वर है। आमीन। लेकिन वो क्या कहता है? उसने जो मुझसे प्रेम किया है। हेलो, वो आपके मन में अपने लिए प्रेम देखना चाहता है कि इसको मेरे त्याग का मतलब पता है, आप क्यों प्रेम करेंगे? हालेलुया। आप अपने पति के दुख में भी साथ क्यों देंगे? क्योंकि आपने देखा है कि कुछ भी हो जाए यार, सुख में भी मेरे पति ने मुझको एक कमी होने नहीं दी, तो आज दुख है तो क्या मैं उसका साथ ना दूं? Praise the Lord, hallelujah. आप दुख में अपने माँ बाप को क्यों इज्जत देते हो कि नहीं यार, मेरे माँ बाप ने आज तक मुझे कैसी भी स्थिति हो, चाहे दुख होता था, बीमार होते थे, कुछ भी होते थे, लेकिन हमें रोटी दी है उसने। मेरी माँ ने खुद भूखी रही है, खुद भूखी रही है मेरी माँ, मुझको रोटी दी है। बच्चा उस प्यार को कभी नहीं भूलता है। Hallelujah, praise the Lord. परमेश्वर कहता है वो प्यार अय्यूब की पत्नी ने उसे कहा था, तेरा सब कुछ छीन लिया, अभी परमेश्वर ने तुझे बच्चे छीन लिए, गाड़ी बंगला छीन लिया, सब कुछ छीन लिया, अब तो उसकी निंदा कर। अय्यूब ने क्या कहा? क्या मैं उससे लेता रहूं, दूं नहीं? Praise the Lord, what a great man. आप सोचिए, आप सोचिए, आमीन। अय्यूब जैसा देना और बहुत दिल से देना और उसकी निंदा नहीं करना, कोई शिकायत नहीं करना, ऐसा प्रेम परमेश्वर आपके अंदर देखना चाहता है। उसने जो मुझसे प्रेम किया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। आगे क्या है?
मैं उसको ऊंचे स्थान पर रखूंगा, क्योंकि उसने मेरे नाम को जान लिया है।
मैं उसको ऊंचे स्थान पर रखूंगा क्योंकि उसने मुझे जान लिया है। आपके लिए ऊंचा स्थान कौन सा है? एक मसीह के लिए ऊंचा स्थान कौन सा है बताइए? आप कहेंगे मेरे पास गाड़ी आ जाए, एक गाड़ी है दो आ जाए, एक बंगला आ जाए। आपके लिए ऊंचा स्थान पता है? एक मसीह के लिए ऊंचा स्थान क्या है? पाप पर विजय प्राप्त करना, पाप पर विजय प्राप्त करना। कोई भी पाप मुझे छू ना जाए। एक मसीह को नफरत नहीं करनी चाहिए, लेकिन अगर नफरत करनी चाहिए तो पाप से। अगर आप मसीह हैं और अगर आप पाप से नफरत नहीं करते हैं, आप कभी भी पीछे जा सकते हैं। अगर पाप आपको अच्छा लगता है तो डेंजर है आप। पाप, परमेश्वर पाप से आपको ऊंचा उठाता है। कोई भी गलत विचार मेरे अंदर नहीं घुस सकता, कोई भी घमंड नहीं है, स्वार्थ नहीं है, नफरत नहीं है, व्यभिचार नहीं है। नो, यीशु मसीह सबसे ऊपर थे, सबसे ऊपर थे, वो ऊंचे थे। वही ऊंचाई परमेश्वर हमको देना चाहता है कि जो बच्चा मुझसे प्रेम, वो कब मिलेगा आपको? जब आप परमेश्वर के लिए निस्वार्थ पवित्र प्रेम अपने अंदर रखेंगे, परमेश्वर आपको ऊंचा उठाएगा, पाप से ऊंचा उठाएगा। कोई भी पाप, कोई भी गलत चीज आपके अंदर नहीं आ सकती। आपको कंट्रोल होगा अपने ऊपर, अपने मन पर। नहीं करना है मुझे काम, नहीं।
हेलो, आप जानते हैं परमेश्वर आपसे कितना प्रेम करता है? मैं उसको ऊंचे स्थान पर सुरक्षित रखूंगा। हालेलुया। आपको धन दौलत चाहिए या ऐसा आशीष चाहिए कि कोई भी पाप आपको हिला ना सके? कोई भी पाप, चाहे टीन के डब्बे में आप रह रहे हैं, पतरे का घर है आपका, लेकिन पाप में आप ऊंचे हैं, आप उस ऊंचाई में हैं कि कोई भी पाप आपको हिला नहीं सके। Praise the Lord. ये ऊंचाई चाहिए, ये ऊंचाई हमको चाहिए। इसलिए परमेश्वर के प्रेम को अपना बना लीजिए, अपने अंदर परमेश्वर का प्रेम रखिए और कुछ मत रखिए। हालेलुया। मैं विश्वास करता हूं आज का वचन आपको अच्छा लगा होगा। हालेलुया। मैं आपसे निवेदन करता हूं, प्लीज वचनों को समझिए और उसमें बने रहिए। जो मैं आपको बोलता हूं उसको लिख लिया करिए। मेरे वीडियोस हैं YouTube पे, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, इन वचनों को समझिए, पढ़िए, सुनिए, फिर Bible से रेफर करिए। आप देखिए अपने जीवन को बदलते हुए, आप खुद देखेंगे कि आपका जीवन बदल गया है। जब आपको ज्ञान मिलेगा, आपको बुद्धि मिलेगी, मैं आपको सच कह रहा हूं, आपको एक अपनी शक्ति का एहसास होगा कि आपके अंदर एक नई शक्ति पैदा हो, एक नई ऊर्जा पैदा हो रही है, आप ऊंचे पर बैठे हुए हैं। Hallelujah, praise the Lord. बोलिए यीशु मसीह की, यीशु मसीह की। प्रभु आपसे बहुत प्यार करता है।